सभी भक्तों को शिव मंगलम। श्रावण के इस शिव पुराण कथासार के पारायण में आपका स्वागत है। हम Rudra Samhita में Kumar Khand का अध्ययन कर रहे हैं। इस खंड में कुल पांच अध्याय हैं, जिनमें से पहले दो अध्यायों का श्रवण हम कर चुके हैं। आज हम बाकी के तीन अध्यायों का श्रवण करेंगे, यानी कि अध्याय तीन से अध्याय पांच तक का श्रवण करेंगे। अध्याय तीन है भगवान गणपति के जन्म की कथा, चौथा गणेश विवाह की कथा और पांचवा कुमार का क्रौंच पर्वत पर जाना। तो चलिए पाठ आरंभ करते हैं। ओम श्री गणेशाय नमः। श्री शिव महापुराण। ओम नमः शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। Rudra Samhita Kumar Khand. भगवान गणपति के जन्म की कथा। नारद जी बोले, प्रजानाथ, मैंने स्वामी कार्तिक के सब वृतांत तथा उनकी उत्तम कथा सुन ली। अब गणेश का उत्तम चरित्र सुनना चाहता हूँ। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, एक समय पार्वती के मन में ऐसा विचार आया कि मेरा कोई एक ऐसा सेवक होना चाहिए जो परम शुभ, कार्यकुशल और मेरी ही आज्ञा में तत्पर रहने वाला हो। यूं विचार कर पार्वती देवी ने अपने शरीर के मैल से एक ऐसे चेतन पुरुष का निर्माण किया जो संपूर्ण शुभ लक्षणों से संयुक्त था। देवी ने कहा, तात, तुम मेरे पुत्र हो, मेरे अपने हो, अतः तुम मेरी बात सुनो। आज से तुम मेरे द्वारपाल हो जाओ। मेरी आज्ञा के बिना कोई भी हठ पूर्वक मेरे महल के भीतर प्रवेश न करने पाए, चाहे वे कहीं से भी आया हो और कोई भी हो। ब्रह्मा जी कहते हैं, यूं कहकर पार्वती ने गणेश के हाथ में एक सुंदर छड़ी दे दी और गणराज को अपने द्वार पर स्थापित कर दिया तथा सखियों के साथ स्वयं स्नान करने लगी। इसी समय भगवान शिव द्वार पर आ पहुंचे। गणेश पार्वती पति को पहचानते तो थे नहीं, अतः बोल उठे, माता की आज्ञा के बिना अभी भीतर मत जाओ, कारण माता स्नान करने बैठ गई हैं।
महेश्वर के गण उन्हें समझाकर हटाने का प्रयास कर रहे थे, परंतु गणेश वहां से हटे नहीं। शिव गणों द्वारा गणेश जी का युद्ध होने लगा, पर वे गणेश को पराजित न कर सके। तब स्वयं शूलपाणि महेश्वर ने गणेश से युद्ध करना प्रारंभ कर दिया। घोर युद्ध हुआ। अंततोगत्वा स्वयं शूलपाणि महेश्वर ने त्रिशूल से गणेश जी का सिर काट डाला। जब ये समाचार पार्वती जी को मिला तब वे क्रुद्ध हो गईं और बहुत सारी सखियों को उत्पन्न करके प्रलय जैसी स्थिति बना दी। यह देख देवर्षियों ने भगवती को प्रसन्न करने के लिए प्रार्थना की तो भगवती ने कहा, यदि मेरा पुत्र जीवित हो जाए तो सब ठीक हो जाएगा। भगवान शंकर की आज्ञा अनुसार शिवगणों ने उत्तर दिशा से एक हाथी का सिर लाकर उस धड़ में जोड़ दिया। इसके अनंतर देवताओं ने वेद मंत्रों द्वारा जल को अभिमंत्रित कर उस बालक के शरीर पर छिड़का, जिससे वह बालक चेतना युक्त होकर जीवित हो गया। अपने पुत्र को जीवित देखकर पार्वती देवी प्रसन्न हो गईं और उन्होंने हर्ष से उसका मुख चूमा और प्रेम पूर्वक उसे वरदान देते हुए कहा, अब से संपूर्ण देवताओं में तेरी अग्र पूजा होती रहेगी और तुझे कभी दुख का सामना नहीं करना पड़ेगा। ब्रह्मा जी कहते हैं, हे मुने, तदंतर ब्रह्मा, विष्णु और शंकर आदि सब देवताओं ने मिलकर पार्वती को प्रसन्न करने के लिए गणेश को सर्वाध्यक्ष घोषित कर दिया। शिवजी कहते हैं, हे गिरिजानंदन, विघ्न नाश के कार्य में तेरा नाम सबसे श्रेष्ठ होगा, तू सबका पूज्य है। इतना कहने के पश्चात महात्मा शंकर गणेश को पुनः वरदान देते हुए बोले, हे गणेश्वर, तू भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को चंद्रमा का शुभोदय होने पर उत्पन्न हुआ है, इसीलिए उसी दिन से आरंभ करके तेरा उत्तम व्रत करना चाहिए। यहाँ शिवजी ने चतुर्थी व्रत की शास्त्रोक्त विधि तथा उसकी महिमा का वर्णन प्रस्तुत किया है। गणेश विवाह की कथा। कुछ समय बीत जाने पर एक दिन शिव पार्वती के मन में यह विचार आया कि हमारे दोनों पुत्र विवाह के योग्य हो गए हैं। उधर गणेश और कार्तिक दोनों पुत्रों में भी विवाह करने की इच्छा प्रबल होने लगी। पहले विवाह हमारा होना चाहिए, दोनों ने ये इच्छा व्यक्त की। शिव पार्वती ने कहा, सुपुत्रों, हम लोगों ने पहले से एक ऐसा नियम बना रखा है कि जो सारी पृथ्वी की परिक्रमा करके पहले लौट आएगा उसी का विवाह पहले होगा। माता पिता की यह बात सुनकर महाबली कार्तिकेय अपने स्थान से पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए चल दिए, परंतु गणेश वहीं खड़े रह गए। वे मन में विचार करने लगे कि परिक्रमा तो मुझसे हो नहीं सकेगी, अब मैं क्या करूं?
गणेश जी ने अपने माता पिता शिव पार्वती को सुंदर आसन पर बिठाया और विधि पूर्वक उनकी पूजा कर सात परिक्रमाएं संपन्न की और निवेदन किया कि शास्त्रों के अनुसार मेरी पृथ्वी परिक्रमा पूर्ण हो गई, अतः मेरा विवाह पहले कर देना चाहिए। भगवान शिवा शिव ने गणेश जी की बात स्वीकार कर ली और सिद्धि एवं बुद्धि के साथ गिरिजानंदन गणेश का विवाह संपन्न हो गया। उनकी सिद्धि नामक पत्नी से क्षेम और बुद्धि से लाभ नामक पुत्र हुआ। कुमार का क्रौंच पर्वत पर जाना। इधर नारद ने कार्तिकेय को माता पिता के द्वारा छल करने की बात कहकर उन्हें भड़काया। कुमार स्कंद माता पिता को प्रणाम कर क्रोध अग्नि से जलते हुए शिवा शिव के मना करने पर भी क्रौंच पर्वत पर चले गए और तभी से वे आज भी वहीं पर हैं। ब्रह्मा जी कहते हैं, हे देवर्षे, उसी दिन से लेकर वे शिव पुत्र कार्तिकेय कुमार ही रह गए। कृतिका नक्षत्र युक्त कार्तिक पूर्णिमा तिथि में जो व्यक्ति कुमार का दर्शन करता है उसके पाप भस्म हो जाते हैं और उसे मनोवांछित फल की प्राप्ति हो जाती है। स्कंद का वियोग होने पर उन्हें सुखी करने के लिए शिव पार्वती स्वयं अपने अंश से क्रौंच पर्वत पर गए। वहां मल्लिका अर्जुन नामक ज्योतिर्लिंग है, आज भी वहां उनके दर्शन होते हैं। पार्वती सहित उन शिव को आया जानकर वे कुमार विरक्त होकर वहां से अन्यत्र जाने को उद्यत हो गए। देवताओं और मुनियों के बहुत प्रार्थना करने पर भी वे कार्तिकेय उस स्थान से तीन योजन दूर हटकर निवास करने लगे। हे नारद, पुत्र के स्नेह से आतुर वे दोनों शिवा शिव कुमार के दर्शन के लिए पर्व पर्व पर वहां जाते रहते हैं। अमावस्या के दिन वहां शिव जी स्वयं जाते हैं और पूर्णमासी के दिन पार्वती जी निश्चित रूप से वहां जाती हैं। हे मुनीश्वर, आपने कार्तिकेय और गणेश का जो जो वृतांत पूछा वे श्रेष्ठ वृतांत मैंने वर्णित किया। इस प्रकार Rudra Samhita का चतुर्थ Kumar Khand पूर्ण हुआ। ओम नमो भगवते रुद्राय। ओम नमः शिवाय।